ओम स्री गनी सायनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन अपरेल बुद्दुवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग इस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्याबी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विध्यार्तियों को भी उच्छ सिद्ध प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिद्ध की कामना पूरी हो सकती हैं जै दोस्तों कार्य छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित कि असा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयुग मिल सकता है यदि आप घर-परिवार के साथ किसी कारे को करने करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तों साथ साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्य वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक आप अपने कारेच्छित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारण अले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कारण सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पैंस हो सकता है साथी साथ कारे चेत्र में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी महनत करने पड़ेगी परदोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरद्धी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पून रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधुरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जैदुस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विद्धार्थियों के लिए विसमय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साति साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्थे में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिति रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिसे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपई क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी की तस्वीर के सामने बैठ कर हरे रंग के कपड़े से खुद ही सिलाई करकर एक छोटी सी पोटली वनाएं इस पोटली में आप शात दाने शाबुत मूंग दस ग्राम शाबुत धनिया एक पंचुमखी रुद्राक्ष दो शुपारी और दो हल्दी की साबुत गांठें जोटों इन सब को सुपोटली में रख कर भगवान श्री गनेस जी के समस्ट कष्टो को करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्ट परिशान कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फोलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारने बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश श्री गनेश अवश्य लिखें और वीड इन अवाद